Hello viewers, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Pooja Luthra और आज मैं आपको बताऊंगी मिंट यानी पुदीने के फ़ायदे। पुदीने की खुशबूदार पत्तियों से कौन परिचित नहीं है। गर्मी का मौसम आते ही पुदीने की मानो बहार सी छा जाती है। हर घर में पुदीने की चटनी बनाई जाती है। दोस्तों, पुदीने में vitamin A, vitamin B, vitamin C और डी, आयरन, फास्फोरस और कैल्शियम काफ़ी अधिक मात्रा में पाए जाते हैं और ये हमारी सेहत और सुंदरता दोनों को ही संवारने और निखारने का काम करता है। आइए जानते हैं पुदीने के फ़ायदे। पुदीना हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को यानी पाचन तंत्र को बहुत स्ट्रॉन्ग बना देता है और पाचन संबंधी सभी बीमारियों जैसे गैस, बदहजमी, उल्टी, नौसिया आदि से निजात दिलाने में पुदीना सक्षम है। अगर आपको भी कोई पाचन संबंधी रोग है तो रोज़ पुदीने की चटनी या पुदीने की चाय पीजिए और अपने हाजमे को दुरुस्त बना लीजिए। पुदीना एक नेचुरल एंटीबायोटिक भी है। सर्दी जुकाम होने पर पुदीने का रस अदरक और नींबू के रस में मिलाकर लेने से बहुत फ़ायदा होता है। अगर आपको खांसी हो गई है और जाने का नाम नहीं ले रही है तो पुदीने की पत्तियों को पानी में डालकर दिन में दो तीन बार भाप लीजिए, स्टीम लीजिए, खांसी जल्दी ही उड़नछू हो जाएगी। एस्थमा पेशेंट्स के लिए भी पुदीने का सेवन बहुत ही लाभदायक है। यदि आपकी स्किन पर कोई घाव हो गया है या खुजली और इचिंग की समस्या से आप परेशान हैं तो पुदीने की पत्तियों का लेप अपनी स्किन पर लगा लीजिए, घाव जल्दी ठीक हो जाएगा और खुजली की समस्या भी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, पुदीने की तासीर ठंडी होती है, इसलिए पुदीने की चटनी या रस रोज खाने से गर्मियों में लू नहीं लगती। बुखार होने पर पुदीने की पत्तियों को पानी में उबाल लीजिए, फिर उसमें चीनी मिलाकर गर्म चाय की तरह से पीजिए, इससे बुखार जल्दी ही उतर जाएगा। हैजा होने पर पुदीना, प्याज और नींबू का रस एक एक चम्मच मिलाकर लेने से बहुत फायदा होता है। पुदीने की पत्तियों के रस से कुल्ला करने पर मुंह की दुर्गंध दूर हो जाती है। अगर गर्मी के कारण नकसीर हो गई है तो ठंडे पानी में पुदीने का रस मिलाकर पीने से नकसीर फौरन दूर हो जाती है। पुदीने की पत्तियां चबाने से हिचकी आना भी तुरंत बंद हो जाता है। सिर में दर्द होने पर पुदीने के तेल से माथे और सिर पर मालिश करने से सिर का दर्द फौरन दूर हो जाता है। दोस्तों, पुदीना एंटी डिप्रेसेंट का भी काम करता है। अगर आप डिप्रेशन में हैं, दिमागी रूप से परेशान हैं, तनावग्रस्त हैं, तो पुदीने के द्वारा अपने माइंड की बैटरी को आप चार्ज कर सकते हैं।
आप पुदीना के ऑयल की कुछ बूंदें सोते समय अपने पिलो पर डाल लीजिए या फिर पुदीने का रस पी लीजिए, नींद अच्छी आएगी, आपका तनाव दूर होगा और दिमाग फिर से तरोताज़ा हो जाएगा। दोस्तों, रिसर्चेस से पता चला है कि पुदीना हमारे ब्रेन फ़ंक्शन को भी सुधारता है। इसे डेली अपनी डाइट में शामिल करने से मेमोरी शार्प होती है। पुदीना वेट लूज करने में भी बहुत हेल्पफुल है। इसे खाने से हमारे शरीर में फैट जल्दी बर्न होता है और शरीर में हमेशा ऊर्जा बनी रहती है। तो अगर आप भी वेट लूज करना चाहते हैं तो पुदीने की पत्तियों को गर्म पानी में उबालकर उसमें थोड़ा शहद मिलाकर दिन में दो बार पीजिए, वेट लूज करने में बहुत हेल्प मिलेगी। इसके अलावा पुदीना कैंसर सेल्स के डेवलपमेंट को रोकता है और हमें अनेक तरह के कैंसर से बचाता है। पुदीना हमारी स्किन के लिए भी बहुत बेनिफिशियल है। पुदीने की पत्तियों का लेप चेहरे पर लगाने से त्वचा के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं और एकने तथा पिंपल्स से भी बचाव होता है। तो ये थे मिंट यानी पुदीने के फ़ायदे। प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अपने कमेंट्स भी दीजिए। और अधिक हेल्थ और ब्यूटी रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर मैं आपके पास फिर आऊँगी। तब तक के लिए stay healthy, always be happy and take good care of yourself.